हमारे कई दोस्त बोर्ड तो आसानी से बना लेते हैं, लेकिन उन्हें प्रॉब्लम कब आती है, जब उस बोर्ड को दीवार पर मेटेलिक बॉक्स में फिक्स करना होता है तो उसमें क्या करता है, जब वो फिक्स करते हैं तो वो सीट है वो थोड़ी बहुत तिरछी हो जाती है, जिसके कारण वो अच्छी नहीं लगती है, ख़राब लगती है। तो ये होता है जब हम जो हमारा बॉक्स है, मेटेलिक बॉक्स है और जो सीट है उसमें अगर हम होल प्रॉपर नहीं करेंगे, सही नहीं करेंगे, तो उसके कारण से ये सीट है वो थोड़ी तिरछी हो जाती है। तो आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपको इस सीट की marking kaise करनी है जिससे आपका जो सीट है वो बिल्कुल भी सीधी रहे, बिल्कुल भी तिरछी ना हो। तो आपको इसकी marking kaise करनी है। तो देखिए ये हमारा सात चार का एक बोर्ड है और ये हमारा मेटेलिक बॉक्स है जो कि दीवार में अंडरग्राउंड फिक्स है। तो इसकी हमें marking करनी है, ये सीट हमें उसमें लगानी है और हमें उस सीट को बिल्कुल सीधा लगाना है, बिल्कुल भी तिरछा नहीं रखना है। तो आप इसकी marking kaise कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये हमारा बोर्ड है और एक हम लेंगे स्केल। हमारे पास स्केल नहीं है अभी, तो हम जो ब्लेड होता है हेक्सा ब्लेड उसको रख लिया है, वो भी सीधा होता है। तो आपको क्या करना है, इस ब्लेड को जो मेटेलिक बॉक्स के जो होल हैं उसके बिल्कुल सेंटर में रखना है, दोनों ऊपर और नीचे के दोनों के सेंटर में रखेंगे और जो पेंसिल से आप दीवार पर मार्क कर देंगे उसके सेंटर से। देखिए इस प्रकार से हमने ऊपर नीचे भी करना होगा हमें। तो देखिए जो होल है उसके बिल्कुल सेंटर में रखना है कि जो लाइन है वो हमारे उसके बीच से निकले। तो इस प्रकार से आपको जो होल है उसके चारों तरफ से आपको इस प्रकार से marking कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में हमने रखा है दोनों साइड के ऊपर नीचे, और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से लाइन बनानी है दीवार में। आपको ऐसे लाइन बनानी है जिससे आपको आसानी से दिखे। तो देखिए यहाँ पर आपको अब सीट को वहाँ पर फिक्स करके रखना है, बिल्कुल सीधा रखना है कि आपकी सीट कहाँ पर सीधी रह रही है, बिल्कुल भी तिरछी ना रखें। और उसके बाद जहाँ पर आपने देखी ये लाइन खींची थी ना, इस लाइन को आपको जो बोर्ड है, जो सीट लगाई है आपने, उस सीट पे छोटी सी marking को कर लेंगे। इस प्रकार से आप डॉट डॉट करके थोड़ी सी marking कर लेंगे। तो हमने देखिए सभी जगह पर जहाँ जहाँ पर ये निशान लगे थे हमने दीवार पर, उससे सभी निशान को हमने इस सीट पर ले लिया है। तो अब आपको क्या करना है, फिर से आप स्केल लेंगे और जो सीट पर जो आपको डॉट डॉट दिख रहे हैं उसको आपको जो स्केल है उससे आपको इस प्रकार से सीधा रख के निशान बना लेना है। तो देखिए आपको ये थोड़ा तिरछा लग रहा होगा, तो ये सीट में हमने तिरछा नहीं किया है, ये हमारा जो बोर्ड है, जो मेटेलिक बॉक्स है, उसी में जो होल है वो थोड़े तिरछे हैं, इसीलिए यहाँ पर आपको जो लाइन है वो थोड़ी तिरछी दिख रही होगी। तो आपको इस प्रकार से चारों साइड से लाइन को कर लेना है, marking को कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें होल करना होगा। तो देखिए इस प्रकार से अगर आप marking करेंगे तो आपकी सीट है वो बिल्कुल फिक्स जगह पर रहेगी, कोई भी थोड़ी बहुत भी आपको ऊपर नीचे नहीं लगेगी। तो देखिए हमने इस प्रकार से marking की है और जहाँ पर ये लाइनें आपस में काट रही हैं एक दूसरे को, वहाँ पर आपको होल कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आपको चार होल इसमें करने हैं। तो होल भी आप आसानी से घर पर ही कर सकते हैं। वो अगर आपके पास कोई कील है तो आप उसको थोड़ा नुकीला बना लेंगे और एक जो छः का एक नट लेंगे, उसको जहाँ पर आप होल कर रहे हैं उसके नीचे रख लेंगे, जिससे क्या हो आपकी जब होल करेंगे तो आपकी जो सीट है वो नीचे की साइड से बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और जो होल है वो बिल्कुल भी एक्यूरेट होगा, फिक्स होगा। तो देखिए यहाँ पर नीचे हमने नट को रखा हुआ है और ऐसा रखेंगे नट को कि जो हम कील या जो भी पोकर वगैरह है उसको जब ठोकेंगे तो वो नट के बीच से हमारा जो होल है वो होना चाहिए। जैसे हमने डॉट है ये यहाँ पर, तो डॉट को इस प्रकार से रखेंगे जिससे आपका जो नट है उसको बिल्कुल नहीं, जो बीच सेंटर में जो होल हो हमारा। तो इस प्रकार से आपको चारों होल को कर लेना है। तो देखिए हमने इस प्रकार से रखा और ये हमारा पोकर है जो हमने खुद से बनाया था, आप भी बना सकते हैं। नहीं तो आपके पास अगर कोई कील है तो उसका आप थोड़ा सा नुकीला बना सकते हैं और उससे आप आसानी से इस प्रकार के होल कर सकते हैं। और अगर आपको होल थोड़े पतले लगें तो आपको स्क्रू इसमें चला जाए तो इसलिए आप उसको चौड़ा भी कर सकते हैं किसी भी रॉड की सहायता से या कील की सहायता से। तो देखिए यहाँ पर अब हमें फिक्स करना है। तो देखिए यहाँ पर जो बोर्ड है, जो अंडरग्राउंड पाइप आया है वो यहाँ पर पूरी तरह से चौक है, ख़राब है, तो हमें जो वायर है वो बाहर से लाना पड़ा है। तो देखिए यहाँ पर हमने बोर्ड बनाया था, तो आपको यहाँ पर जो रेड वायर है उसको फेस में जो स्विच है उसमें एक जगह पर जहाँ पर हमने फेस लिंक डाला हुआ है वहाँ पर कनेक्ट कर देना होगा। और ये ब्लैक वायर है उसको आपको जो सॉकेट है वहाँ पर न्यूट्रल जा रहा है तो आपको वहाँ पर न्यूट्रल पर कनेक्ट कर देना होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर खोल लेना होगा और इसको अच्छे से टाइट कर देना होगा कि बिल्कुल भी लूज़ ना रहे। जब भी हम यहाँ पर कोई भी कनेक्ट लोड लगाएं तो उसमें वहाँ पर कोई भी स्पार्किंग वगैरह ना हो। तो इस प्रकार से आपको इस यहाँ पर कनेक्ट कर लेना होगा। और अब हम आपको बताते हैं किस प्रकार से आप जब बोर्ड को कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल भी सीधा रहेगा, बिल्कुल भी तिरछा बोर्ड नहीं होने वाला है। जैसे हमने मार्किंग की थी, जैसे मार्किंग करते समय लगाया था, उसी प्रकार से ये बोर्ड है वो बिल्कुल फिक्स जगह पर कनेक्ट होगा। तो देखिए ये हमने ब्रास के स्क्रू लिए हैं और ब्रास के स्क्रू को आपको इस प्रकार से चारों साइड पहले लगा लेना है, थोड़ा थोड़ा कस लेना होगा और उसके बाद आप फुल टाइट करेंगे इसको। तो देखिए हमने इस प्रकार से सभी स्क्रू को लगा लिया है और सभी स्क्रू हमारे प्रॉपर मैच कर रहे हैं और जो हमारी सीट है वो भी बिल्कुल सीधी रह रही है। तो आप इसी प्रकार के किसी भी बोर्ड की मार्किंग करेंगे, चाहे वो कितना भी बड़ा बोर्ड हो, आपका एक मीटर का भी बोर्ड होगा तब भी आपको मार्किंग इसी प्रकार से करनी है। तो ये जो बोर्ड होता है बिल्कुल फिक्स हो जाता है, सीधा रहता है, बिल्कुल भी तिरछा नहीं होता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं।